नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे ज्वालामुखी के बारे में, और वो भी भारत की ज्वालामुखी के बारे में। भारत में कौन-कौन सी ज्वालामुखी कहां-कहां पर हैं, उन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। सभी जगह पर जहां पर भारत की ज्वालामुखी पाई जाती हैं, भारत में ज्वालामुखी पाई जाती हैं, चाहे वो एक्टिव हो या डोरमेंट हो या एक्सटिंक्ट हो, किसी भी प्रकार की हो, वो हर जगह पर हम डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं। सबसे पहला है बैरन द्वीप। तो बैरन द्वीप है एक ज्वालामुखी का बहुत ही बढ़िया उदाहरण है, भारत में देखने को मिलता है और यह अंडमान निकोबार में देखने को मिलेगा आपको। देखिए अंडमान निकोबार में ये जो अंडमान है ना, अंडमान का पार्ट, नीचे वाला पार्ट कौन सा है, निकोबार का है, ऊपर वाला पार्ट अंडमान का है। अंडमान में आपको दो आइलैंड देखने को मिलेंगे, एक तो बैरन आइलैंड और एक नारकोंडम आइलैंड। तो ये क्या है, ये ज्वालामुखी के एग्जाम्पल हैं। बात करते हैं बैरन द्वीप की, तो अंडमान सागर में स्थित एक द्वीप है जिस पर बैरन ज्वालामुखी का प्रभुत्व है। किसका प्रभुत्व है? बैरन ज्वालामुखी का प्रभुत्व है, जो दक्षिण एशिया में एकमात्र पुष्टिकृत सक्रिय ज्वालामुखी है और सुमात्रा से म्यांमार तक ज्वालामुखियों की श्रृंखला में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। तो यह एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। अब इसमें ज्वालामुखी का जो पहला दर्ज विस्फोट है वो सत्रह सौ सत्तासी का है और ज्वालामुखी तब से कई बार फट चुका है। पहला लेकिन जो है वो कब कब दर्ज किया गया था? सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में दर्ज किया गया था। अगला है नारकोंडम ज्वालामुखी। नारकोंडम अंडमान सागर में स्थित एक छोटा ज्वालामुखी द्वीप है और द्वीप की चोटी औसत समुद्र तल से सात सौ दस मीटर ऊपर है। यह एंडीसाइट से बनी है। यह अंडमान द्वीप समूह का हिस्सा, किसका हिस्सा है? अंडमान द्वीप समूह का हिस्सा है, जिसका मुख्य भाग पश्चिम से लगभग एक सौ चौबीस किलोमीटर या सतहत्तर माइल्स दूर है। नारकोंडम नाम तमिल शब्द के नरक कुंडम से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है नरक का गड्ढा। याद रखिएगा, नारकोंडम का अर्थ क्या होता है? नरक का गड्ढा। नरक कुंडम शब्द से लिया गया था और नरक कुंडम शब्द का अर्थ होता है नरक का गड्ढा, और इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया? नारकोंडम पड़ गया। कहाँ से लिया गया है? तमिल शब्द से लिया गया है। अगला कौन सा है? डेक्कन ट्रैप्स। ये आपको एरिया देखने को जो मिल रहा है वो क्यों कौन सा है? डेक्कन ट्रैप्स एरिया है। वो कौन सा एरिया है? डेक्कन ट्रैप्स एरिया है, जो आपका कई कुछ हिस्सा गुजरात का और महाराष्ट्र का कुछ हिस्सा कवर करता है और साथ ही साथ में कुछ हिस्सा ये मध्य प्रदेश का भी थोड़ा सा हिस्सा कवर कर लेता है। और ये जो एरिया आपको दिख रहा है ये भी, और ये गुजरात का एरिया जो कच्छ ज़िले का है, और ये नीचे वाला एरिया ये भी आपका किसके अंतर्गत? डेक्कन ट्रैप्स के अंतर्गत आता है। डेक्कन ट्रैप एक बड़ा आग्नेय प्रांत है जो पश्चिम मध्य भारत के डेक्कन पठार पर स्थित है और पृथ्वी का सबसे बड़ी ज्वालामुखी विशेषताओं में से एक यहाँ पर पाई जाती है। ट्रैप, ट्रैप शब्द का प्रयोग भूविज्ञान में सत्रह सौ पचासी से सत्रह सौ पचानवे से ऐसी चट्टान संरचनाओं के लिए किया जा रहा है यह सीढ़ियों के लिए स्कैंडिनेवियाई शब्द ट्रैप्पा से लिया गया है और क्षेत्र के परिदृश्य को बनाने वाली सीढ़ीदार पहाड़ियों को संदर्भित करता है। किसको संदर्भित करता है? सीढ़ीदार पहाड़ियों को संदर्भित करता है। अगली ज्वालामुखी का उदाहरण है बाराटंगा। तो बाराटांग, बाराटांग द्वीप अंडमान द्वीप समूह का एक द्वीप है, बाराटांग द्वीप। तो देखिए अंडमान में कितने पड़ चुके हैं? एक तो पड़ चुका है बैरन द्वीप, एक कौन सा पड़ गया है? बैरन द्वीप, बैरन आइलैंड, बैरन आइलैंड। एक कौन सा पड़ गया है? नारकोंडम आइलैंड, नारकोंडम आइलैंड। और तीसरा कौन सा पड़ गया है? बाराटांग, बाराटांग। तो बाराटांग आइलैंड, बाराटांग द्वीप अंडमान द्वीप समूह का एक द्वीप है। यह उत्तरी और मध्य अंडमान प्रशासनिक जिले के अंतर्गत आता है, जो भारतीय केंद्र शासित प्रदेश अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का हिस्सा भी माना जाता है। रांची बालास द्वीप बाराटांग द्वीप का दूसरा नाम है। क्या नाम है इसका दूसरा नाम? रांची बालास। याद रखिएगा। देखिए झारखंड की राजधानी क्या है? रांची। और झारखंड कहाँ पर पड़ता है? झारखंड आपको पता होगा कि ये इस जगह पर पड़ता है, उत्तर प्रदेश और बिहार से सीमा टच करते हुए, और उड़ीसा के साथ भी ये सीमा बनाता है, पश्चिम बंगाल के साथ भी थोड़ी सी सीमा बनाता है, और बिहार के साथ भी सीमा बनाता है। तो ये क्या है? ये झारखंड है और छत्तीसगढ़ के साथ इधर सीमा बनाता है। और ये नीचे देखिए आंध्र प्रदेश पड़ जाता है, आंध्र प्रदेश हो गया, तमिलनाडु हो गया, केरला हो गया और कर्नाटका हो गया, महाराष्ट्र इधर साइड में हो जाता है, और मध्य प्रदेश ये बीच वाला हिस्सा मध्य प्रदेश हो गया, और तेलंगाना आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद में आंध्र प्रदेश को तो पता ही है। ये ऐसे भारत के राज्य आपको देखने को मिल जाएंगे। बाराटांग में भारत की में मिट्टी के ज्वालामुखियों का एकमात्र ज्ञात उदाहरण है। ये मिट्टी के ज्वालामुखी छिटपुट रूप से फटे हैं। माना जाता है 2005 में हुए हालिया विस्फोट 2004 के हिंद महासागर भूकंप से जुड़े थे। किससे जुड़े थे? 2004 में जो हिंद महासागर में भूकंप आया था उससे जुड़े हुए थे। 2005 में जो विस्फोट हुआ था उससे संदर्भित था। अगला है धिनोदर पहाड़ियाँ। धिनोदर पहाड़ियाँ गुजरात के कच्छ जिले में देखने को मिलेगी। तो गुजरात का जो कच्छ जिला है वो कहाँ पर, ये जो जिला पड़ता है ये क्या है? कच्छ जिला पड़ता है। तो गुजरात के कच्छ जिले में देखने को मिलेंगी रन ऑफ कच्छ। ये कच्छ जिला है पूरा, तो रन ऑफ कच्छ में ये देखने को मिलेंगी। कच्छ के धिनोदर पहाड़ी भारत के शीर्ष और सबसे प्रसिद्ध ट्रैकिंग स्थलों में से एक है। धिनोदर पहाड़ी का एक पर्यटक और तीर्थ स्थान है। धिनोदर पहाड़ी एक निष्क्रिय ज्वालामुखी है जो 386 मीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है। ये कैसी है? ये एक निष्क्रिय ज्वालामुखी है। कैसी ज्वालामुखी है? निष्क्रिय ज्वालामुखी है जो 386 मीटर की हाइट तक फैला हुआ है।
अगला है धोसी पहाड़ियाँ। तो धोसी हिल विलुप्त ज्वालामुखी है जो अरावली पर्वत श्रृंखला के ऊपर उत्तर पश्चिमी छोर से अकेला खड़ा है, जिसकी ऊंचाई आसपास की भूमि से लगभग 345 से 470 मीटर तक है और अरावली पर्वत श्रृंखला का हिस्सा भी है। कौन? धोसी पहाड़ियाँ, जो प्री कैम्ब्रियन मैलानी आग्नेय चट्टानों के समूह से संबंधित हैं। धोसी हिल हरियाणा और राजस्थान की सीमा पर हैं। कहाँ पर हैं? हरियाणा और राजस्थान की सीमा पर आपको देखने को मिलेंगी धोसी हिल्स। ये जो देखने को मिल रही है ना, ये ये आपका राजस्थान ये पड़ जाता है, ये इस इस वाला एरिया की तरफ ये पूरा आप, आपका ये राजस्थान है। तो ये जो ये जगह आपको दिख रही है, ये क्या है? ये आपको देखने को मिलेगी, ये है, ये डिस्ट्रिक्ट महेंद्रगढ़ पड़ता है। ये वाला डिस्ट्रिक्ट कौन सा पड़ता है? ये डिस्ट्रिक्ट पड़ता है महेंद्रगढ़। तो महेंद्रगढ़ में धोसी हिल्स हैं जो कि आपको इस जगह पर, इस जगह पर, हाँ इस जगह पर नहीं, थोड़ा सा नीचे वाले इस जगह पर इरेज करते हैं, इस जगह पर ये जो आपको दिख रहा है ना, ये ये इस जगह पर, यहाँ पर देखिए इसी का जूम करके ये बनाया गया है। तो इस जगह पर ये क्या है? ये धोसी हिल्स हैं। ये क्या है? धोसी हिल्स हैं, जो आपको याद करना होगा कि कहाँ पर पड़ती हैं, हरियाणा और राजस्थान के बॉर्डर पर पड़ती हैं। अगला है तोशाम हिल। इसका देखिए हरियाणा का हिस्सा दक्षिण में महेंद्रगढ़ जिले में स्थित है, जो सिंगाना रोड पर नारनौल से पाँच किलोमीटर दूर से है। राजस्थान का भाग उत्तर में झुंझुनू जिले में स्थित है। कहाँ पर है? झुंझुनू जिले में स्थित है। ये मैप का जूम आउट दिया गया है, ये मैप का, ये जब मैप को जूम किया तो ऐसा है। अब इसके बाद में ये महेंद्रगढ़ जिले को जूम किया तो इस प्रकार से आया और यहाँ पर धोसी हिल्स हैं जो कि आपको राजस्थान और हरियाणा के बॉर्डर पर देखने को मिलेगी। प्रॉपर राजस्थान और हरियाणा के बॉर्डर पर ये देखिए ये कुछ एरिया है जो यहाँ से कवर हो रहा है। अगला है तोशाम की पहाड़ियाँ। तोशाम की पहाड़ियाँ हरियाणा में अलवर क्षेत्र के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में स्थित हैं और औसतन 207 मीटर की ऊंचाई पर स्थित हैं। तोशाम पहाड़ियों में और उसके आसपास उजागर चट्टानें अरावली पर्वत श्रृंखला के दिल्ली सुपर ग्रुप के अलवर समूह के उपसतह उत्तर पश्चिमी इस पर का हिस्सा हैं, जो प्री कैम्ब्रियन मैलानी आग्नेय चट्टानों के समूह से संबंधित हैं। मुख्य तुसाम पहाड़ी इस क्षेत्र, इस श्रेणी की दूसरी सबसे बड़ी पहाड़ी है। इसमें प्राचीन शिलालेख, शैल चित्र, पेलों द्वारा नष्ट किए गए चट्टानी हिमनत, चैनल और पानी के झरने और छोटी पहाड़ी झीलें भी हैं। यह हरियाणा के प्रमुख जैव विविधता वाले में से स्थानों में से एक है। तो टोसन हिल्स आपको यहाँ पर इस जगह में देखने को मिलेगी। ये आपको हरियाणा में टोसन हिल्स आपको इस जगह पर देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। इस पीडी इस वीडियो की pdf है जो हमारे Telegram channel Telegram channel Akash global studies पर सेंड कर दी जाएगी, वहां से आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। कौन सा है? Akash global Studies, Akash Global Studies Telegram channel है, यहाँ से आप लोग इसकी वीडियो और pdf pdf डाउनलोड कर सकते हैं। Akash Global Studies Telegram channel से pdf प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे ही शानदार टॉपिक के साथ बने रहें हमारे साथ। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। मिलेंगे ऐसे ही अगले वीडियो में, तब तक।